और अगर पेपसी को पीना है तो सोच कर पी हो कि इसमें वही एसिड है जिससे toilet cleanner बनता है और उतना ही एसिड है जितना toilet cleaner में होता है मैंने एक बार पेपसी का pH calculate किया था, 2.4 है और फिनाइल का pH भी 2.4 है हार्पिक का pH भी 2.4 है तो एक दिन मैंने सोचा हारपिक से टॉइलेट साफ होता है तो पेपसी से भी होना चाहिए मैंने किया और एक दम जखा जख सफेद से उस दिन से मैंने बोलना शुरू किया ठंडा मतलब टॉइलेट क्लीनर और हम पीते हैं अकेले नहीं घर में आने वाले महमान को भी पिलाते एक तरफ कहते हैं आती थी देवता होता है देवताओं को इस अंडा साफ करने का पानी पिलाते हैं ये पीने की चीज नहीं है और अब तो आपको मालूम है न पेपसी कोक में जहर भी है डी डी टी बेंजीन एक्सा क्लोराइड क्लोरो पाइरी फॉस ये सब पेस्टी साइड्स और जो वैग्यानिक इस पर रिसर्च करते हैं वो कहते हैं कि साथ साल पेपसी पियो तो अंतड़ियों में कैंसर हो जाएगा पाँच साल पियो तो नपुन सकता आ जाएगा वैग्यानिक तो बोलते हैं कि एक इंजेक्शन पेपसी ब्लड में लगाओ तो हिर्देगाद की संभावना पैदा हो जाएगा कई वैग्यानिकों ने ये सिद्ध किया है कि गर्ववती मा अगर कोका कोला पी ले तो गर्व में बच्चा विकलांग पैदा हो आँख में पैपसी कोक डाल दिया तो आँखों की रोशनी चली जाए दाट डाल दिया तो दाट गाया अभी ये कोई पीने की चीज़ है मत पी हो अपने पास बहुत कुछ है पीने के लिए संत्रे का रहस मुसम्मी का रहस नीबू की शिकंजी नारियल का पानी दही की लसी गाय का दूद कुछ नहीं मिले तो गड़े का पानी तो ये अमेरिका और यूरोप से